हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आप सबका स्वागत है हमारे channel text books made easy पर। आज हम लोग आपके सामने हमारी NCERT सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए कक्षा आठवीं सामाजिक विज्ञान का भूगोल विषय के अंतर्गत पाठ दो को लेकर उपस्थित हुए हैं। इस पाठ का यह पहला भाग है तथा शीघ्र दूसरा भाग भी प्रस्तुत करेंगे। आप लोग इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें ताकि आप लोगों की जो भी इस पाठ से संबंधित समस्याएँ हैं उन सब का समाधान हो सके। ठीक है, तो अब हम चर्चा प्रारंभ करते हैं। तो इस पाठ को प्रारंभ करने से पहले हम दो उदाहरण लेंगे और वह दो उदाहरण विश्व के अलग-अलग हिस्सों से है। एक तो हम लेंगे अफ्रीका के तंजानिया देश से और दूसरा उदाहरण हमारा होगा न्यूजीलैंड के भेड़ पालन क्षेत्र से। ठीक है, तो शुरू करते हैं। तो अब हम पहले उदाहरण की बात करते हैं और हमारा पहला उदाहरण तंजानिया देश से है। वहाँ पर एक बच्ची जिसका नाम माम्बा है, ठीक है, वह रहती है और माम्बा सुबह जल्दी उठते ही, ठीक है, कहाँ जाती है, दूर जाती है और वहाँ से अपने घर के लिए पानी भर कर लाती है, ठीक है, तथा उसके बाद वह अपने माँ को मदद करती है घर के कामों में, ठीक है। घर के कामकाज में मदद करने के पश्चात माम्बा अपने परिवार की बकरियों की भी देखभाल करती है, ठीक है। माम्बा के परिवार के पास एक छोटी सी चट्टानी भूमि है, ज़मीन है, ठीक है, मतलब उनकी जो भूमि है वो उपजाऊ नहीं है और वह लोग झोंपड़ी में रहते हैं, बहुत छोटी झोंपड़ी में रहते हैं। उनकी ज़मीन उपजाऊ नहीं है तथा उस ज़मीन में वह लोग उसके पापा बहुत अधिक परिश्रम करने के बाद थोड़ी सी सेम तथा मक्का उगाने में सफलता प्राप्त करते हैं। उनके द्वारा जो मक्के और सेम की फसल ली जाती है वह इतनी नहीं हो पाती है कि उनके परिवार का भरण पोषण हो सके। साल भर की आवश्यकताओं के लिए यह फसल पूरी नहीं पड़ती है, ठीक है। तो उनका जो जीवन है वो बहुत ही अधिक कठिनाइयों से भरा हुआ है और उनके पास ज़्यादातर संसाधनों का अभाव है, ज़्यादातर संसाधनों की कमी है, ठीक है। अब हम हमारा दूसरा उदाहरण लेते हैं। न्यूजीलैंड के भेड़ पालन क्षेत्र में एक बच्चा रहता है, उसका नाम है पीटर और पीटर स्कूल जाता है, ठीक है।
अब देखिए दोनों में अंतर। पीटर को स्कूल जाने की सुविधा उपलब्ध है, पीटर के परिवार के पास खूब संसाधन है, इसलिए वह स्कूल जाता है। लेकिन हमारी जो पहले बच्ची थी माम्बा, वह स्कूल नहीं जा पाती थी क्योंकि उनके परिवार के पास संसाधनों की कमी थी। कभी-कभी पीटर अपने चाचा के साथ अपनी भेड़ बकरियों को देखने जाता है। पीटर के परिवार के पास जो भेड़ बकरियां हैं उनकी देखभाल उनके चाचा करते हैं और जो उनकी भेड़ों का बाड़ा है वह उनके घर से दूर है और पहाड़ियों के नज़दीक एक बहुत बड़े घास के मैदान के पास स्थित है, जहां पर उनकी भेड़ों को प्रचुर मात्रा में, ठीक है, बहुत अधिक मात्रा में घास उपलब्ध है। जबकि माम्बा के परिवार के पास ना तो इतनी अधिक भेड़ बकरियां थी और ना ही उनके पास बड़े उपजाऊ घास के मैदान थे, ठीक है। और माम्बा को ही अपनी बकरियों और भेड़ों की देखभाल करनी पड़ती थी। माम्बा के परिवार के पास इतने बड़े घास के मैदान भी नहीं थे जहां पर वह अपनी बकरियों को चरा सके। अब हम पीटर के परिवार के विषय में बात करेंगे। पीटर का परिवार वैज्ञानिक ढंग से तथा नवीन प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल करता है, ठीक है। उनके पास ऊन प्रक्रमण का बहुत बड़ा कारखाना है। वह लोग जैविक पद्धति से सब्जियां और खेती-बाड़ी करते हैं, ठीक है। अब देखिए, माम्बा तथा पीटर के जीवन में बहुत अंतर है और यह अंतर क्यों है? क्योंकि दोनों स्थान जहां पर वह लोग रहते हैं, माम्बा और पीटर, वहां की मृदा, भूमि, जल, वातावरण, ठीक है, वहां कितनी आर्द्रता है, ठीक, ये सब चीज़ें अलग-अलग है, ठीक है। दोनों जगहों पर प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल भी अलग-अलग है, ठीक है। और इन दोनों जगहों पर प्राकृतिक संसाधनों की उपलब्धता भी अलग-अलग है। न्यूजीलैंड में पीटर के परिवार के पास सभी संसाधन उपलब्ध है और माम्बा के परिवार के पास संसाधनों का अभाव है।
भूमि बहुत ही महत्वपूर्ण संसाधन है। पृथ्वी पर लगभग 30 प्रतिशत भूमि है। इस भूमि में से रहने योग्य भूमि बहुत ही कम है। ठीक है, विश्व के अलग-अलग स्थानों पर जनसंख्या अलग-अलग है। कहीं पर बहुत अधिक जनसंख्या निवास करती है तथा कहीं पर जनसंख्या बहुत विरल है, कहीं पर जनसंख्या बहुत कम है। और हम यह कह सकते हैं कि भूपृष्ठ पर या विश्व में जो जनसंख्या का वितरण है वह बहुत ही असमान है। ठीक है, और ये जो जनसंख्या का वितरण है ये बहुत सारे कारकों पर निर्भर करता है। अब ये कारक कौन-कौन से हैं? क्योंकि अलग-अलग स्थानों पर, अलग-अलग जगहों पर भूमि, जलवायु, ठीक है, सब जगह एक जैसी नहीं होती। ठीक है, कहीं जलवायु बहुत विषम होती है और बहुत विकट होती है, इसलिए मनुष्य का रहना बहुत मुश्किल हो जाता है। वहाँ पर परिस्थितियाँ इतनी कठिन होती है कि वहाँ मनुष्य रह नहीं सकता। भूमि उबड़ खाबड़ होती है, पर्वतों की तीव्र ढालें, ठीक है, जल का ठहराव, मरुस्थल, घने जंगल आदि क्षेत्रों में मनुष्य के रहने योग्य परिस्थितियाँ नहीं होती है और इसी कारण मनुष्यों की, या आप कह सकते हैं वहाँ पर जनसंख्या बहुत विरल है या बहुत कम है। ठीक है, परंतु ऐसे स्थान जहाँ पर बहुत ही उपजाऊ मैदान है, घाटियाँ हैं तथा समुद्रों के किनारे, जहाँ वातावरण ना बहुत अधिक ठंडा होता है और ना ही बहुत अधिक गर्म होता है, ऐसे स्थानों पर जनसंख्या बहुत अधिक रहती है। अब क्यों रहती है ऐसे स्थानों पर जनसंख्या बहुत अधिक? क्योंकि वहाँ पर मनुष्य को जो वातावरण प्राप्त है वह बहुत अच्छा है। ठीक है, और जीवन यापन करने के लिए मनुष्य को अधिक संघर्ष नहीं करना पड़ता और संसाधनों की उपलब्धता प्रचुर मात्रा में है, इसलिए वहाँ पर जनसंख्या बहुत अधिक होती है। तो अब हम अगले बिंदु पर चर्चा करते हैं, वह है भूमि का उपयोग। ठीक है, इसका अर्थ होता है कि जो भी हमारे पास भूमि उपलब्ध है, उस भूमि का हम उपयोग किन कार्यों के लिए करते हैं, भूमि का इस्तेमाल हम कौन-कौन से कामों के लिए कर रहे हैं तथा कौन से कामों में अगर हम भूमि का उपयोग करें तो वो अच्छा माना जाता है और किस तरह से करें तो वो अच्छा माना जाता है और किन कामों में अगर हम भूमि का उपयोग करें तो वो अच्छा नहीं माना जाता। ठीक है, अब हम चर्चा करेंगे कि भूमि का उपयोग किन-किन तरीकों से किया जाता है। मनुष्य ने सड़कें बनाई है, खनन के लिए बहुत बड़ी-बड़ी खदानें बनाई है, मकानों के लिए, पार्कों के रूप में, स्कूलों के लिए, बहुत बड़े-बड़े बांधों के लिए, ठीक है, भूमि का उपयोग किया है। भूमि का उपयोग भौतिक तथा मानवीय कारकों पर निर्भर करता है। स्थलाकृतियाँ, अगर स्थलाकृति उबड़ खाबड़ है, बहुत गहरी गहरी खाइयाँ हैं या बहुत बड़े बड़े पहाड़ हैं, तो ऐसे इलाकों में भूमि का उपयोग अत्यधिक नहीं किया जा सकता। लेकिन अगर मैदानी क्षेत्र है या सुंदर घाटियाँ हैं या समुद्र के किनारे कोई इलाका है जहाँ पर बहुत अच्छी जलवायु है, तो वहाँ पर भूमि का उपयोग बहुत अत्यधिक, बहुत बढ़िया तरीके से किया जाता है, चाहे वो खेती हो चाहे वो निर्माण कार्य हो। विषम जलवायु परिस्थितियों में भूमि का उपयोग बहुत अच्छे ढंग से नहीं किया जाता है, क्योंकि मनुष्य के रहने योग्य परिस्थितियाँ नहीं होती है। अगर किसी स्थान पर जलवायु अच्छी है और मनुष्य वहाँ पर बहुत ही सुखद ढंग से रह सकता है तो वहाँ पर भूमि का उपयोग बहुत अच्छे तरीके से होता है। किसी स्थान पर जल की उपलब्धता भी बहुत महत्वपूर्ण कारक है। अगर जल की उपलब्धता प्रचुर मात्रा में है तो वहाँ पर खेती बाड़ी करके और भूमि को कृषि के रूप में इस्तेमाल किया जाता है और वहाँ पर बड़े-बड़े शहरों का भी निर्माण किया जा सकता है। लेकिन अगर जल उपलब्ध नहीं है तो वहाँ पर आपको अधिक खेती और अधिक शहर भी नहीं दिख पाएंगे।
अगर किसी स्थान पर बहुत उपजाऊ मृदा है तो वहाँ पर भूमि का इस्तेमाल खेती बाड़ी के लिए अत्यधिक किया जाएगा। वर्ष में चार चार फ़सलें ली जाएँगी, ठीक है। भूमि का जो उपयोग है वह भौम जल पर भी निर्भर करता है। अगर किसी स्थान पर ज़मीन के अंदर जल पाया जाता है और वो भी कैसा जल, मीठा जल, ठीक है, उपयोग होने वाला जल, ठीक है, जिसको हम लोग पीने के लिए तथा कृषि कार्यों के लिए उपयोग कर सकते हैं, तो उन स्थानों पर भी क्या है, खेती बाड़ी और मनुष्य रहने योग्य भूमि का इस्तेमाल कर सकता है। और अगर ये सब कारक उच्च कोटि के हैं और वहाँ पर
मानवीय कारक जैसे प्रौद्योगिकी और उच्च तकनीकी तथा वैज्ञानिक विकास हो रहा है तो उन इलाकों में जनसंख्या बहुत अधिक रहेगी और जो भूमि का उपयोग है बहुत ढंग से होगा, ठीक है। तथा जिन इलाकों में ये सब संसाधन उपलब्ध नहीं हैं, उन इलाकों से भूमि उपयोग इन इलाकों में बहुत भिन्न होगा और विकसित होगा। अब हम भूमि का विभाजन करते हैं दो हिस्सों में। वह मालिकाना हक के आधार पर किया गया है। प्रथम विभाजन है ऐसी भूमि जो सभी के लिए उपयोगी होती है, ठीक है, उसे हम सामुदायिक भूमि कहते हैं। तथा जो दूसरी प्रकार की भूमि है जिसके लोग मालिक है, ठीक है, जो लोगों की अपनी भूमि है, ऐसी भूमि को हम निजी भूमि कहते हैं। अब इन दोनों को विस्तार से मैं समझाता हूँ। निजी भूमि का स्वामित्व किसी एक व्यक्ति का होता है तथा सार्वजनिक भूमि का जो मालिकाना हक होता है वो किसी एक व्यक्ति का नहीं होता, लेकिन पूरे समुदाय का होता है या फिर सरकार का होता है। निजी भूमि का उदाहरण हमारे खेत खलिहान आदि है तथा सार्वजनिक भूमि का उदाहरण पार्क, बड़े-बड़े खेल के मैदान या सामुदायिक चारागाह भूमि, ये सभी, ठीक है, सार्वजनिक भूमि के उदाहरण हैं।
जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ रही है तीव्रता से, वैसे ही जो भूमि है वह एक सीमित संसाधन है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा भूमि की मांग बढ़ रही है, ठीक है, और इसकी उपलब्धता इस पैमाने पर करना आसान नहीं है और हम यह भी कह सकते हैं कि यह नामुमकिन है। लोग अलग-अलग प्रकारों के लिए अधिक से अधिक भूमि का उपयोग कर रहे हैं और, और ये जो भूमि का उप-, उपयोग है इसको बिल्कुल इस प्रकार से करना चाहिए ताकि सतत पोषणीय विकास हो। भूमि का उपयोग मनुष्य बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियाँ लगाने के लिए, कृषि भूमि के विस्तार के लिए नई-नई ज़मीनों को जंगल काट कर खेती, खदानों और बड़ी-बड़ी योजनाओं के अंतर्गत उपयोग में लाया जा रहा है। भूमि में मनुष्य की गतिविधियों के कारण निम्नीकरण हो रहा है। जगह जगहों पर आप देखते हैं भूस्खलन, मृदा अपरदन, मरुस्थलीकरण के नए नए खतरे पैदा हो रहे हैं। अब थोड़ा थोड़ा इन सभी के विषय में मैं आपको बताता हूँ। किसी भी कारणवश जो हमारी मृदा है या भूमि है उसकी गुणवत्ता में कमी आना, इसी को भूनिम्नीकरण कहते हैं। चाहे वह अलग-अलग प्रकार के कीटनाशकों, दवाइयों तथा उर्वरकों के प्रयोग से, चाहे अति सिंचाई से या बार-बार अति पशुचारण से, इन सब कारणों से या फिर बार-बार खूब एक ही स्थान पर खेती करने से, ठीक है, और इन सब कारणों से जो हमारी भूमि है उसकी जो गुणवत्ता है वो समाप्त हो जाती है और इसी को हम भूनिम्नीकरण कहते हैं। जलाक्रांतता, जब जो ज़मीन है वो पानी को सोखना बंद कर दे तो इसको हम लोग जलाक्रांतता बोलते हैं। और लवणीयता, जब हमारी भूमि है जो मिट्टी है इसमें लवण यानी कि नमक की मात्रा बढ़ जाए तो ये दोनों चीज़ों से भूमि का निम्नीकरण होता है। बाकी और अन्य कारण हम पहले ही आपको समझा चुके हैं। आगे बढ़ते हैं। भूस्खलन का अर्थ है बहुत बड़े वृहद क्षेत्र में अचानक से भूमि का ऊपरी क्षेत्रों से निचले क्षेत्रों पर आ जाना, खिसक कर आ जाना, ठीक है, ये ढलानी क्षेत्रों में अधिकतर होता है। मृदा अपरदन, मृदा की ऊपरी परत का उड़कर या पानी के साथ बहकर चले जाना या बर्फ उसको घसीट कर ले जाए तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? मृदा अपरदन। मरुस्थलीकरण, इसमें क्या होता है, जब किसी क्षेत्र में जो पेड़ पौधे होते हैं उनकी संख्या बहुत कम हो जाती है, ठीक है, और ऐसे इलाके जहाँ पर हवा बहुत तेज़ी से बहती है लेकिन उसकी जो गति है वो अचानक से किसी स्थान पर आकर रुक जाए और जितने भी अवसाद मिट्टी के हल्के हल्के कण जो हवा अपने साथ उड़ा कर लाई है वह एक ही स्थान पर उनको जमा दे, नीचे डाल दे और उनका निक्षेपण हो जाए, तो इससे क्या है, बहुत बड़े बड़े रेत के टीलों का निर्माण होता है और धीरे धीरे उनसे रेगिस्तान भी बन जाते हैं। और इन सब कारणों से मृदा का ह्रास या भूमि का ह्रास या मृदा का निम्नीकरण होता है और इसलिए हमें भू संसाधन या भूमि एक जो संसाधन है इसको बचा कर रखना बहुत आवश्यक है। अब क्यों आवश्यक है? क्योंकि इससे हमारी खेती भी प्रभावित होगी, सारे पेड़ पौधे भी प्रभावित होंगे और हमारा जीवन चक्र, मनुष्य तथा अन्य जानवरों का जीवन चक्र भी बहुत व्यापक रूप से प्रभावित होगा अगर हम भू संसाधन को ढंग से संरक्षित ना करें। पृथ्वी पर भूमि सीमित है और उसमें से भी खेती तथा रहने योग्य भूमि और कम है, लेकिन मनुष्य के लालच तथा बढ़ती जनसंख्या ने भूमि संसाधन पर बहुत अधिक दबाव डाल दिया है। भूमि संसाधन का बड़े पैमाने पर विनाश किया है और मनुष्य ने इसका अत्यधिक दोहन किया है। भूमि की गुणवत्ता मनुष्य ने कई प्रकार के कीटनाशकों, उर्वरकों और पीड़ानाशकों का इस्तेमाल या फैक्ट्रियों के कचरे डालने से भूमि की गुणवत्ता को घटा दिया है और भूमि का ह्रास हुआ है, निम्नीकरण हुआ है।
अब कीटनाशकों के प्रयोग से, उर्वरकों के प्रयोग से, अतिचारण, जब हम एक ही स्थान पर बार बार पशुओं को ले जाकर चराते हैं तो उस स्थान की जो भूमि की जो गुणवत्ता है वो समाप्त हो जाती है। वनों को काट दिए हैं। जलाक्रांतता, जलाक्रांतता का अर्थ यह है कि किसी स्थान पर जो ज़मीन होती है वो जब पानी को सोखना बंद कर दे और पानी उसमें ठहरना शुरू हो जाए तो इसको हम लोग जलाक्रांतता बोलेंगे। लवणीयता का अर्थ है जब हमारी मृदा या मिट्टी में जो नमक है इसकी मात्रा बहुत अधिक हो जाए तो वह भूमि या मिट्टी उपजाऊ नहीं रहती। और लवणीयता तब बढ़ती है जब बार बार हम बहुत अधिक पानी खेतों को देते हैं। ठीक है, बहुत सारे क्षेत्रों में, पंजाब के क्षेत्रों में तथा गुजरात के बहुत सारे क्षेत्रों में लवणीयता की समस्या पैदा हो गई है। नहरों द्वारा खूब अधिक संख्या, खूब अधिक मात्रा में खेतों को पानी पहुंचाया गया और इससे जलाक्रांतता और लवणीयता ये दोनों समस्या पैदा हुई। अभी भी हमारे पास समय है और हम आज भी अगर सचेत नहीं होते हैं तो पृथ्वी पर भोजन, पीने के पानी की कमी तथा तापमान में बदलाव होंगे और ये बदलाव इतने बड़े होंगे कि मनुष्य पृथ्वी पर रह नहीं पाएगा। पृथ्वी पर ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी और इन सारे बदलावों से मनुष्य जाति का अस्तित्व संकट में आ जाएगा। तो अब हम आगे बढ़ते हैं और अब चर्चा करेंगे मृदा पर। ठीक है, तो अब मृदा क्या है? पृथ्वी की सतह पर बारीक छोटे-छोटे कणों का आवरण है और इसी आवरण को हम मृदा कहते हैं। मृदा की जो परत है ये बहुत पतली है, ठीक है, और ये कहाँ पर पाई जाती है? मैंने बताया पृथ्वी की सतह पर। और मृदा में ह्यूमस पाया जाता है। अब ह्यूमस क्या होता है? मरे हुए, सड़े हुए पेड़ पौधों, जानवरों, पशु पशु पक्षियों का के अवशेष, ठीक है, इनके सड़े हुए पदार्थों को ह्यूमस कहते हैं और ये जैविक पदार्थ होता है। इस पदार्थ से ही मृदा क्या होती है? उपजाऊ बनती है। मृदा में बहुत प्रकार के खनिज पाए जाते हैं और ये खनिज वही होते हैं जो जनक शैलों में होते हैं या फिर ह्यूमस के द्वारा मृदा में शामिल होते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
जिन स्तरों से मृदा का निर्माण हुआ है, मृदा अपक्षय की प्रक्रिया द्वारा बनती है। अब मैं आपको बताता हूं अपक्षय क्या है। अपक्षय यानी तापमान में परिवर्तन द्वारा। अब तापमान में परिवर्तन किसका? हवा के द्वारा, बर्फ द्वारा, सूर्य की रोशनी द्वारा और पौधों की पत्तियों, आप ये कह भी, ये भी कह सकते हैं कि पौधों की जो जड़ें होती है मनुष्य के क्रियाकलापों द्वारा, ठीक है, इन सब कार्यों के द्वारा एक ही स्थान पर पड़े पड़े बड़ी बड़ी चट्टानों का टूट जाना, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं? अपक्षय कहा जाता है। और अपक्षय बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इससे नई नई चट्टानों का निर्माण होता है जो क्या होती है? छोटी होती है, और फिर आगे उन चट्टानों का और विघटन होता है और टूट, वो टूटती है और फिर छोटे छोटे कण बनते हैं। फिर उन कणों से जब ह्यूमस मिल जाता है तो मृदा का निर्माण होता है। अब हम मृदा परिच्छेदिका के विषय में जानेंगे, जिसे हम अंग्रेजी भाषा में SOIL प्रोफाइल कहते हैं। तो इसमें मृदा के निर्माण के अलग-अलग स्तरों को दिखाया जाता है, ठीक है, किस प्रकार मृदा बनती है। तो हम लोग शुरू करते हैं। मृदा के त्रिआयामी रूप को मृदा परिच्छेदिका कहा जाता है। इसका निर्माण पृथ्वी की सतह के नीचे बड़ी-बड़ी चट्टानें होती है और उन चट्टानों के टूटने से, जिनको हम लोग जनक चट्टान कहते हैं, होता है। फिर उसके बाद जो टूटी हुई चट्टानें होती है अथवा अपक्षय हुई चट्टानें होती है और वह चट्टानें अपेक्षाकृत छोटी होती है, ठीक है। उसके बाद निर्माण होता है चट्टानों के छोटे-छोटे टुकड़ों का, ठीक है, और इन छोटे-छोटे टुकड़ों से और अधिक छोटे-छोटे रेत के टुकड़े बन जाते हैं, ठीक है। और उनमें जब मरे हुए या सड़े हुए कह सकते हैं पेड़ पौधे और जानवरों के जो अवशेष है वो मिल जाते हैं, जिसको हम ह्यूमस कहते हैं, तो मृदा कैसी हो जाती है? उपजाऊ हो जाती है, ठीक है। मृदा के गुण, मृदा के जो खनिज होंगे मृदा के अंदर या मृदा का जो रंग होगा, ठीक है, वह सब जनक चट्टानों पर निर्भर करेगा, ठीक है।
तो जनक चट्टानों से अपेक्षित चट्टानों का निर्माण होता है और अपेक्षित चट्टानों के टूटने से उनके ऊपर, ठीक है, कौन सी मृदा बनती है?
उपमृदा की परत बनती है, ठीक है। और ये जो उपमृदा है इसके ऊपर सबसे उपजाऊ और ह्यूमस वाली मृदा का निर्माण होता है, जिसमें कि जो हमारे पेड़ पौधे और जैविक पदार्थ भी पाए जाते हैं। उस मृदा को हम लोग ऊपरी मृदा कहते हैं। और इस मृदा में ह्यूमस पाया जाता है और ह्यूमस क्या है इसके विषय में मैं पहले ही बता चुका हूँ। ये जो ऊपरी मृदा की परत होती है, इस मृदा में वनस्पति उगती है और पाई जाती है।